तो बच्चों आज की लास में स्टार्ट कर रहे हैं क्या आल्डी हाइड का एक इंपोर्टेंट कॉंसेट होता है जिसको गोलता है डबल बॉंड इक्विवेलेंट यह कॉंसेट ना स्कूल में कराया नहीं जाता लेकिन क्वेशन सॉल्फ करने में यह बहुत ज्यादा इंपो होड़ा सा वैसे ही होता है कि डबल बॉंड इक्विवेलेंट का किताब में कोई जिक्र नहीं है लेकिन क्वेशन करने में यह बहुत ज्यादा है स्ट्रक्चर बनाने में तो यहां से स्टार्ट करते हैं मैं इसका आपको फॉर्मॉला लिखके दे रहा हूं सबसे पहले डबल बॉंड इक्विवेलेंट का फॉर्मॉला होता है कारबन ऑन प्लस वन au इसको कोई ब्लायसिका जिसमें कारबन छिदने हो अगर मांगो मॉल ऐसके जगा डौन sitting क्या अगा dif realities उफ क्वेए जगेड एasons आदे प्र μεंगर अगर मानलो c5 है h6 है x2 है halogen मानले halogen कौन सा हो सकता है c l2 और nitrogen सिर्फ एक है तो c की value 5 हो गई h6 हो गई x की value क्या हो गई 2 और n की value क्या हो गई 1 तो यह number of atoms है यह halogen यह hydrogen यह nitrogen और यह carbon अब इसका काम क्या होता है मैं आपको काम बताता हूँ मान लो आपके पास एक compound है क्या अच्छा इसे लिख भी देता हूँ where c is equal to number of carbon atom इसी तरीके से h हो गया number of hydrogen atom x हो गया number of halogen atom और n हो गया number of nitrogen atom तो अब मान लो आपके पास एक compound है क्या c6 h6 जैसे कि आप सब जानते हो कि c6 h6 का structure क्या होता है आपको पता है बेंजीन है लेकिन मैं यह बताता हूँ db का काम क्या है db का काम होता है जैसे अगर मैं इसका db निकालू तो क्या आएगा carbon plus one that is six plus one minus hydrogen upon me two halogen है नहीं और nitrogen भी है नहीं तो solve के कितना आया six plus one seven minus three कितना आया इस four का मतलब है इसके अंदर four इसके अंदर four क्या है या तो four pi bond है क्या है four pi bond यह जो double bond equivalent होता है यह बराबर होता है pi bond या फिर ring के अगर four pi हो गया तो ring एक भी नहीं बनेगी रिंग तेल ने गई या यह बात तुम्हें ring समझ में ही नहीं आई ring क्या है नहीं आई ना पांच मिनट तक बस सबर करो यह चीज़ समझ में आने लग जाएगी four pi bond होंगे या zero ring या फिर उस compound के अंदर तीन पाइब ओंगे और एक रिंग या दो पाई दो रिंग एक पाई तीन रिंग या जीरो पाई चार की चार रिंग अब इसको यूटिलाइज करते हैं कैसे मान करें चलो आपका ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है है कितने रिंग बन गई एक रिंग बन गई तो पाई बॉंड कितने लगेंगे कि पाई बोंड़ तीन लगा लिया चार ड बी पूरे अब चेक कर गते हैं कितने बॉंड ने हैं वन टू थ्रे तो कितने एच्छ लगेंगे एक इस पर एक इस पर एक इस पर भी एक और इस पर भी एक तो चेक करके देख कार्बन पूरे लगाने के बाद तिरको हाइडोजन की कमी तो नहीं पड़ी ना वरना तुम यही नहीं पैचान पाओगे कि अगर मैंने यह कंपाउं तो तुम्हें क्या से पता लगेंगा कितने पाई बॉंड लगाऊं सो दैट कि मेरे हाइडोजन उतने ही बैठे कि सारे कार्बन की विलेंसी पूरी हो जाए चेक करके देख अगर इसमें मैं माननो रिंग तो यह है नी तो अगर इसके अंदर में चार पाई बॉंड लगा तो यहां लगा लिए इसकी कितने हो गए दो यहां लगा ले अफटर यहां मतलगा दियो नि इसकार्बन पंच बॉल लगा ले ले टो के चार रीओर पूरगैंट तो चेक करके डेक्ए आउचे आइढ़न सुफिशिन्टा एसकी वैलिए को करनेगें वाणी कितने आनकूर सोफिशिन्ट और युक्टER होगैं होग वाणी तो ट्रेऊ कॉंडला है को यह बता देगा रिंग बनानी है या नहीं बनानी और रिंग बनानी है तो आपको कितने पाई बॉंड लगाने सो दैटी मेरे पास गलती से भी ना हाइड्रोजन की कमी ना पड़े लो अगर आज आरेकल आपको देदू कोई भी कंपाउंट देदो सी 7H6.0 क्या देदू सी 7H6.0 यहां चेक करते हैं इसका डी वी निकालेंगे चेक करना यहां कहीं ऑक्सिजन तो नहीं आया था ना तो डू नौट कंसीडर ओक्सिजन निकाल डी यह कारवन कितने यह साथ साथ फ्लस एक माइनस हाईडोजन कितने यह चे बाए दो तो एक इतना आया आठ थीन क्या अब यह वह फाइफ और एक याद रखना जब भी आपका चार या चार से जजादा DbeI तो वहाँ बेंजीन रिंग बना दो जाएगी चार कूं चारी होगई क्यों की एक क्रींग और तीन है अगर ते बेंजीन बना देता तो कतीन उस हो गये चार यूस हो गए अभि यहां दे यहांестно कौन सा यह उसका ले ले तू पाइ प्लस टू आर उसका अलग सा एक्जाम्पल नहीं है इसी शी सिक्सेश्च में लगा दें तू पाइ प्लस टू आर का इसका एक्जाम्पल मांग रहे है न यह अगर मैं इसको यू जोड़ दू आप लिए क्रिंग नहीं हो गई कि करना एक रिंगोली यह और एक रिंग गोली कि शेक्स्राइए अ सारे तो क्या हुआ है तो तो इस बॉंड के माधियं से कारभन कारभन की वैले दी तो पूरी कर रहे है अब किटने लगाने की लगा नहीं लगाएगी कहा लगा भू जा कर लिया लगाए अगला लगाँ इस वाले पर लगाँ यहां माले में अब चेक हर इस कपर हैं वन टो थ्री फॉर इसके बता वन टू थ्री ले एक हैच वन टू थ्री ले एक हैच यहां बोल दो एच यहां बोल यहां बोल चक कर देख लें बैसके बूट छे है कि नहीं कि यहां पर आपको देना है यह जो मैंने आपका इस वाले सी 7102 का डीवी निकाला पांच आया तो अगर मैं इसमें देख यह तो है बेटू की चीज कि यह बेटू की चीज एक्जिस्ट थोड़े करती है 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 अरे यह चोटी सी बात सुन यूरा एक तेरा कमरा कि बीच में दिवार डाल दे कितने कमरे हो गए वह बात अलग है चोटे-चोटे हो गए तो जो तरी एक साइक्लिक रिंग थी अगर बीच से यहां से जोड़ दूआ तो अब कितनी हो गई वह बस अब यहां देख अब बीच इसका जैसे मैं यहां पर दो बेंजीन रिंग एक बेंजीन लगा दो चार डीबी यूज वह गए अब बता कार्बन कितने यूज वह इसमें अब अब अगर सारी जगा तेरे कार्बन लगे ही हुए हैं अब इस वाले फॉर्मुले को मैं यूज करवाने जा रहा हूं आज के क्वेश्चन्स में यह क्वेश्चन्स जो आपके होते हैं यह टिपिकल लेवल सबसे मुश्किल काउंट होते हैं आप यह फटा फट लिख लो एक बार हां देख यह पाई बॉन्ट तीन हो गए एक पाई बॉन्ट चॉत्था हो गया और एक यह रिंग हो गई टोटल पांच डीवी इसको लिख लो फिर आगे कॉश्चन करा रहा हूं कॉंसेप्ट यह हो गया चलो अगला कॉश्चन स्टार्ट करते हैं हम इस टॉपिक पर बेज़्ड आपकी बैक एक्सरसाइस का क्वेश्चन नंबर ते चलो यह कॉश्चन क्या कहता है द्यान से देखना एक और यानिक कंपाउंड है विद मॉलीकुलर फार्मवला सी नाइन एक तेन ओ यह जो इन्होंने क्या रख्था है सी नाइंस टैनो यह फॉर्म करता है ट्ववर डिए अन पी डेरिवेटिव यह क्या फॉर्म कर रहा बहुत तसल्ली से देखता जा इन्होंने इंफर्मेशन क्या क्या दे रखी है उसके बाद करता है रिड्यूस करता है टॉलन्स रिएजेंट को यहाँ पर लिखेंगे रिड्यूसेज टॉलन्स रिएजेंट पहले लिख लेते हैं उसके बाद आइडेंटिफाइए करेंगे कि कौन सी रियक्शन क्या चीज हमारे को क्या चीज हमको पता नहीं क्या है जो हमारे को किस चीज की हिंत दे रही है कि अगर यह कर रहा है तो इससे हमें क्या पता लगता है कि अगला क्या है कि क्या रहा है कि टॉलन्स रिएजेंट को रिड्यूस करता है और अंडर वो होता है कैनिजारो और क्या लिखका है गिव्ज कैनिजारो रियक्शन और उसके बाद क्या क्या रहा है कि on vigorous oxidation अगर मैं इसका बहुत तगड़ा oxidation करूं oxidation तो यह मेरे को देता है benzene 1-2-dicarboxlic acid क्या देता है यह बेंजीन 1-2-dicarboxlic acid यह होता है कि फर्स्ट पोजीशन पर भी COOH है और सेकेंड पोजीशन पर क्या है इस पर भी COOH है तो अब यह सारी information हमारको इस compound यार पहली सी बुझा रहा है यार सिद्धा सिद्धा तो compound बदा दे यहां पर द्यान देना कि पहली चीज़ अगर 2-4-dnp इंडरो तो यह बात हमारको पताए क्या देती है 204 bnp देता है तो यह बताती है कि उसके पास कार्भन और क्रूपर कर cur और कुछ सकता है उसके बात कह रहा है रिदूस एक साइड सी ओके क्या ले रहा है एच अब इतरी तो पता लगाना है क्या होगा और आगे देख चानी जारो रियक्शन भी दे रहा है क्या निजारो रियक्शन का मतलब यह है अलफा है नहीं है अरे यार दो रियक्शन थी एक अलडॉल कंडेंसेशन अलडॉल वाले में क्या होता था यहां पर आप लिखो गें क्या आलफा हाइड्रोजन एज़ इस कई तरो निजारो है इसकी करियों भाई क्या निजारो तो पोपट है तो एल्डी आईडी अब चिल कर रहा है यह बोल बेंजल दिया मतलब यहां पर क्राइटीरिया क्या है अल्फा इड्रोजन नहीं चाहिए ना अगर फाइड्रोजन हो तो हो जाएगा तो वह कौन सा अभी यहां चेक करतें तसल्य से नो अल्फा इड्रोजन और और बाकी बैंजीन डायकार बॉक्सलिक असे दे रहा है चलो ठीक है अब मैं क्या ही बोलू उसके बारे में तो जादे कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या निजारो तब होगा जब उसमें अल्फा इड्रोजन नहीं होगा समझ गाए बात है तो यहां से सल्यूशन चालू होता है निकाल बेटा डबल बॉन एक्विवेलेंट क्या आएगा कारवन इतने इसमें तो नौ प्लस एक माइनस हाइड्रोजन टेन अपॉन में टू ऑक्सिजन तो काउंट करते हैं नहीं तो कितना हुआ दस माइनस पांच इस इकोल टो भाई जब भी मैंने का पांच चार से ज है और इधर की साइड क्या लगा ले सी एच ओ दिखाई दे रहा है उसमें है क्या लगा ले यहां पर सी एच ओ लिए लगया अब मेर को यह बता देख इस वाले कार्वन पर बताब एलफा एडोजन है या नहीं है है कैसे आएगा यह चेक कर लेते हैं पहले कितने कार्वन और यूज और यहां पर यहां पर एच यहां पर एच यह ऑगया और यह था लोग आइं एच बचेश्य चार यह बचाँ दो सी टू एच फॉर क्या होता है कुछ होता होगा अब गुर्प तेरे को कहीं लगाना है तो जिदर लगाएगा वहां से एक निकालेगा अरे बोल भाई यहां से निकालेगा तो वह एक गृडप निकालेगा ना तो अगर माझले वह किसी भ तो अब उठाके तरको इथाइल लगाना है इस पोजीशन पर लगाऊं या इथाइल इस पर लगाऊं या इस पर कहां लगाऊं तो किस पर लगाऊं तो आंसर यह है कि भाईया यह कहरे कि अगर इस कंपाउंड का विगोरस औक्सिडेशन करने विगोरस औक्सिडेशन का मतलब होता है यहां पर यहां पर अगर तेरा लगाऊंगा शीए टू शीए ट्री विगरस और यह भी और यह भी कनवर्ट हो जाएगा में और यहां से हटा करके इधर लगा दे सी एस टू सी तो विगरोस ऑक्सिडेशन पे बेंजीन वन टू डायकार वक्सिक मिलेगा इसलिए यहां नहीं लगाएंगे कहां लगाएंगे यह समझ में आई अरे बूलो आप इस वाली इंफॉर्मेशन को लिखो फिर में यह सारी रियक्शन आपको लिख करके दिखा रहा हूं चलो बई अब सारी रियक्शन में आपको यहां पर इसकी एक एक करके लिख देता हूं टू-फोर डी एन-पी यह साथ क्या रियक्शन होगी यह द्यान दो जो कार्बोनाइल कंपाउंड होता है उसे यहां ऐसे करके लिख दूँ और यहां हो गया CS2 और CS3 तू-फोर डी एन-पी आपका होता है एन-च्टू ए एन-च्टू यहां पर बेंजीन कि इधर एन-ओ-टू और इधर एन-ओ-टू होगा क्या वाटर मॉलीक्यूल रिमूव होगा यहां से और यह वाटर मॉलीक्यूल रिमूव करके आप क्या कर देंगे अरे यह एस्टो निकालो डबल बॉन एक्सेंड कर दो बना दो प्रोड़क्ट समझ गए तो हो रहे और यह तभी होगा जब कारुनाइल गूप रहा होगा तो टू-फोर डी-एन-पी से रियक्ट करने का क्या मतलब है उसके अंदर कार्वनाइल ग्रूप है अब रिड्यूस इस टॉलेंस रिएजेंट के साथ कैसे रियक्शन देगा सेकिंड रियक्शन लिखो आप यही वाला कंपाउंड रीमेक कर दो सी डवल ओएच और यहां पर सी एस्टो सी एस्ट्री टॉलेंस रिएजेंट में आपका डलता है दो मॉलिक्यूल ओफ अमॉनिकल सिल्वर एनजी प्लस और क्या डलता है गाईस थ्री ओएच माइनस और उसके बाद प्रोड़क्ट बनता है यह बन जाता है सी यो नेटिव कि यहां लिख देता हूं आपका नीचे लिख देता हूं कि सी ओ नेगी और यह आजएगा है टूएज यहां पर आ जाएगा फारे महिज थ्री प्लस डो वाटर सेते तो फिल्वर मेंर में बताता है कि आपका कि अल एक और का हम एक है तोले दियूबुर थी इसके बाद क्यानिजारो रियक्शन का क्या मतलब होता है लिखो क्यानिजारो का आ लिखो इले इधार ही देता हूं इसको सी टू एच फाइच फाइच फ्लिक देता हूं सी एच तो क्यानिजारो होता है क्यां एक तरफ बन जाएगा सी ओ और नेगेटिव एंग में मतलब ऐसे पूछना तो नहीं चाहिए लेकिन फिर भी पूछ रहा हूं तो कुछ समझ में आ रहा है कितनों को नहीं आ रहा है बुलो कि नेक्स्ट और यहां पर सी टू एच फाइप और लास्ट रिएक्शन जिसमें यह वाला किसमें अन्वर्ट हो जाएगा आपका बेंजीन वन्टू डायकार्बॉक्स लिक एसेड यहां पर लिख देता हो रियक्शन अब लोगा एच यहां पर सी एस टू एस ट्री वीग्रास ऑक्सिडेशन का रियेजेंट क्या होता है के एम एन ओ फॉर प्लस को एच फर्स्ट में और सेकेंड में डालेगा एच प्लस तो यह किसमें खन्वाट हो जाएगा यह भी सी हो जाएगा सी ओ हो गया है दन कर दो से यह क्वेशन पता है कितने मांक्स काता है अगर आता है तो हाँ तो वह सिंगल कंपाउंड यह है ना और यह उसका डिस्क्रिप्शन था आपने यह पहचानने के बाद वह सारी रियक्शन करके नहीं दिखा दी कि पहले रियक्शन आपकी यह वाली हो रही थी सेकेंड रियक्शन आपकी यह वाली हो रही थी और चौती रियक्शन कि लिखने उसे कि नेक्स्ट क्वेशन क्या रहा है बच्चो क्या इलेवन क्वेशन क्या रहा है कि आपके पास एक कंपाउंड है जिसका मॉलिकुलर फॉर्मॉला है सी एट एच सिक्स्टीन ओटू ठीक है एक है c8h16 20 यह रहा कि इसको हमने हाइडोलाइस की हाइडोली का मतलब होता है एच 2 जाल दिया हैš अब आप एक्ध्र में डाल दो या ओच माइनस की प्रेसिश्ट में डाल दो वह होता है कि वाटर की एक्टिविटि को रियक्शन को एनहांस कर रहे हो तो आपको क्या मिला किया रहा है विट डाइलूट सल्फियूरिक असे एस प्लस आ गया तो गिव कार्बॉक्सलिक असेड बी क्या है बी है कार्बॉक्सलिक असेड और क्या मिला प्लस मिला C अलकोहल आपसे एक चोटा सा कोश्चन वो कौन सी चीज़ है जिसको हाइड़ोलाइज करने पर कार्बॉक लिक और एलकोल मिलती है या इसका यी सोच सकते हो कि खाय क्षूलिस और आख क्या मनता है एस्टर एस्टर तो एस्टर होगा यह कार्लोक्ष्लिक एसेड और एल्कॉल दे रहा है तो यहां पर आते क्या है कि ऑक्षिडेशन ऑफ सी यह जो सी एना सी एल्कॉहल अगर मैं इसका ऑक्षिडेशन करता हूं विद्क्रोमिक एसेड प्रोड्यूसिज बी अगर इस सी को मैं और क्षिडाईज करता हूं तो यह बी देता है यहां पर लिखा मैंने क्रोंबिक ऑक्षिड प्रोंबिक एसेड बुर्यूमिक एसेड से अगरो तो सुच करके देखकर कार्पॉक्सलिक एसेड और एल्कॉहल मि हिए और रवन के इंग्री समझें हो उसके बाद क्या रहा है उसके बात क्या रहा है उसके बात क्या है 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 उसके बाद क्या आंगार है और सी वित रो reign violation करूं एदिहिःशन क्या उता है water remove करना C का अगर dehydration करें मतलब water remove करें तो क्या मिलता है इससे but one in but one in यही होता है गाइस CH2 CH3 तो सोच करके देख काका यहाँ पे जितने कार बन होंगे उतने ही यहाँ होंगे और यहाँ जितने कार बन थे dehydrate करके उतने ही कार बना है मतलब यहाँ पे चार कार्बन एलकॉल में तो कार्वाक्स लिक में भी चार होंगे तो यहाँ जितने हैं सबसे पहले इसका DBE निकाल ले DBE क्या आ रहा है इसका चेक कर भाई 8 एट कार्बाई फॉर्मुला क्या है कार्बन प्लस वन माइनस हाइडरोजन प्लस हैलोजन माइनस नाइटरोजन बाई तो हैलोजन नाइटरोजन वाले कोशन अभी बाद में आएंगे ठीक है फिलाले आ ध्यान दो कार्बन आठ प्लस एक माइनस सोला उक्सीजन काउंट नहीं होता तो कितना आया 9 माइनस 8 वन टीबी का मतलब है या तो एक रिंग ले ले अरे बोल दे जीरो पाई या फिर एक पाई बॉंड ले और जीरो तो सोच करके देख अगर तू यह क्या रहा है कि कार्बॉक्स रिक और आलकॉल मिल रहा है तो मैं इसे एस्टर बोलू अरे बोल और एस्टर ग्रुप कौन स होता है और सी डबल ओ और यह होता है और सोच करके देखना यह वारा पाट रभाट बन जाता है यह वारा लगा देना है क्या लगा देना है डबल वांड ऊप अब तुम्हारे दिमाग में कोशना आगा बैस की मुझता ने बीच में ही क्यों लगाया और आशू सरही से उठा करें कि थर्ड कार्वन के बाद लगाने का कि समझे नहीं हो बीच में लगाने का मकसद यह था कि अगर मैं इसको हाइड्रोलाइस सपोस्ट करता हूं कर운데 और कर्म बन जाएगा और यह वाला पार्ट क्या बन जाएगा वर यह वाला पात क्या यह बता रहा है यह मिलेगा यह मिलेगा यह बात तो हमें एस्टर के रिलेक्शन से पता लग गई अब इसी को अक्सेडाइस करके यह वाला मिल रहा है तो कार्बन बराबर होने चाहिए न वह बात यह हो गई कि इसे एक्जाक्ली बीच में लगाएगा तभी कार्बन बराबर बराबर आएंगे समझ गया है इसको फटा फट लिखो यह कोशन हो गया यह भी कोशन कम से कम दो स थ्री माक का तो बैठता ही बैठता है यह करो एक कोशन और दे रहा हूँ